इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Olvance M 25 tablet एक संयोजन दवा है जिसमें दो सक्रिय सामग्रियां शामिल हैं, एम्लोडिपिन और मेटोप्रोलोल सक्सिनेट। इस संयोजन की दोनों दवाएं रक्तचाप को कम करने का काम करती हैं, लेकिन अलग अलग तरीकों से। साथ में वे रक्त वाहिकाओं को आराम देने में मदद करते हैं, हृदय गति को कम करते हैं और आपके दिल के लिए आपके शरीर के चारों ओर रक्त पंप करना आसान बनाते हैं। इससे रक्तचाप कम होता है। यदि आपका रक्तचाप नियंत्रित है तो आपको दिल का दौरा, स्ट्रोक या गुर्दे की समस्या होने का खतरा कम है। प्रभावी होने के लिए दवा को नियमित रूप से लिया जाना चाहिए। आप आमतौर पर इस दवा को लेने से कोई प्रत्यक्ष लाभ महसूस नहीं करते हैं, लेकिन यह आपको स्वस्थ रखने के लिए लंबे समय तक काम करता है। इस दवा की प्रभावशीलता को अधिकतम करने के लिए आपको उचित जीवनशैली में बदलाव, यानी कि जैसे स्वस्थ भोजन करना और सक्रिय रहना, करना चाहिए। इस दवा को अपने चिकित्सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लें। इसे पूरा निगल लें, इसे चबाएं, कुचलें या तोड़ें नहीं। Olvance M 25 Tablet को भोजन के साथ लेना बेहतर होता है। Olvance M 25 Tablet दो ब्लड प्रेशर कम करने वाले दवाइयों का मिश्रण है, ओल्मेस्टन मेडोक्सोमिल और मेटोप्रोलोल सक्सिनेट। ओल्मेसार्टन मेडोक्सोमिल एक एंजियोटेंसिन रिसेप्टर ब्लॉकर यानी कि ARB है। यह हार्मोन एंजियोटेंसिन को अवरुद्ध करके काम करता है, जिससे रक्त वाहिकाओं को आराम मिलता है। मेटोप्रोलोल सक्सिनेट एक बीटा ब्लॉकर है जो हृदय गति और निम्न रक्तचाप को कम करने के लिए विशेष रूप से हृदय पर काम करता है। साथ में वे रक्त को अधिक सुचारू रूप से बहने देते हैं और हृदय को अधिक कुशलता से पंप करने की अनुमति देता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।